Assalamualaikum friends, welcome to my channel Heena Be Healthy. Friend, आज के इस वीडियो में हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं, how to strengthen your reproductive system. अपनी प्रजनन क्षमता को कैसे बनाएं और अपने गर्भाशय और रिप्रोडक्टिव सिस्टम को कैसे स्ट्रॉन्ग करें। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है फ्रेंड, क्योंकि आजकल इनफर्टिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है, जिसके चलते आप लोगों को कंसीव नहीं होता। बहुत ट्रीटमेंट करवा लेते हैं, बहुत मेडिसिन भी खा लेते हैं, आई you I I V F तक करवा लेते हैं, लेकिन फिर भी आपको उसमें सफलता नहीं मिलती और आप संतान सुख के लिए बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अपने पूरे रिप्रोडक्टिव सिस्टम को आप कैसे हेल्दी रख सकते हैं कुछ नेचुरल टिप्स फॉलो करके, जिससे आपके कंसीव करने के चांसेस को आप नेचुरल तरीके से बढ़ा सकते हैं और आप विद इन अ मंथ और टू मंथ में अपना रिप्रोडक्टिव सिस्टम स्ट्रेंथन करके कंसीव भी कर सकते हैं। तो चलिए friend, without wasting any time आज का ये इंटरेस्टिंग वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोगों से एक छोटे से रिक्वेस्ट है, वीडियो अगर आपको दिल से पसंद आता है तो like, comment, share and subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। सबसे पहली जो चीज़ है जो आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम को स्ट्रेंथन करने में हेल्प करती है वो है fibre rich food items. Fibre rich food items आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम के लिए, पूरे रिप्रोडक्टिव सिस्टम के लिए बहुत ज़्यादा एसेंशियल है। ये आपकी रिप्रोडक्टिव सिस्टम को हेल्दी रखने में हेल्प करता है और एक गर्भ धारण करने के लिए उसको रेडी करता है। बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करके बोलते हैं कि मैडम मेरा आई you I fail हो गया, आई वी एफ फेल हो गया है, मुझे नेचुरली कंसीव नहीं हो रहा, सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल है। देखिए फ्रेंड, कोई ना कोई तो कमी ज़रूर होगी जिसकी वजह से आपको कंसीव नहीं हो रहा। सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल है फिर भी कंसीव नहीं हो रहा, आई you I I V F तक आपका फेल हो गया, इसका मतलब है कि रिप्रोडक्टिव सिस्टम या फिर ट्यूब में कोई ना कोई तरह की तो प्रॉब्लम ज़रूर है, या फिर ओवुलेशन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आपको कंसीव नहीं हो रहा है। आज के इस वीडियो में मैं आपको जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम को स्ट्रेंथन करने के लिए जो जो टिप्स देने वाली हूँ, ये आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाली है नेचुरल तरीके से कंसीव करने के लिए। इसलिए आप लोग फाइबर रिच फूड आइटम्स को अपने दिन भर की दिनचर्या में ज़रूर ऐड करें। ब्रेकफास्ट में अगर ऐड करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि ब्रेकफास्ट ये एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर आपके दिन की शुरुआत इस ब्रेकफास्ट से होती है, जिससे आपको दिन भर एनर्जी मिलती है, कंसीव करने के लिए भी आपको हेल्प मिलती है। बहुत सारे लोग मुझे बोलते हैं कि मुझे थकावट सी फील होती है, एंजाइटी होती है, बहुत सारे आपके अंदर हार्मोन्स इन चेंजेस होते हैं इस कंसीव करने के दौरान में, क्योंकि आपके पहले पीरियड शुरू होते हैं, फिर ओवुलेशन होता है, इम्प्लांटेशन होता है। इसमें महिलाओं की बॉडी में हार्मोन्स बहुत ज़्यादा इन चेंजेस होते हैं, जिसकी वजह से कभी आपको बुखार हो जाती है, कभी दस्त लग जाते हैं, कभी एंजाइटी फील होती है, आपको ब्लोटिंग जैसी प्रॉब्लम हो सकती है। बहुत बहुत सारी चीज़ें होती हैं महिलाओं के अंदर हार्मोन्स इन चेंजेस होने की वजह से। इसलिए ये fibre rich food items help करेगा उन सारी चीज़ों से फाइट करने में और आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम को स्ट्रेंथन करेगा नेचुरल तरीके से कंसीव करने के लिए। सीधे सीधे बोलूँ तो आपके गर्भाशय को ये तैयार करेगा गर्भ धारण करने के लिए। दूसरी जो चीज़ है जो आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम को स्ट्रेंथन करने में हेल्प करेगी वो है वाटर। अब वाटर यानी कि पानी। पानी सुन के आपको ऐसा लग रहा होगा कि पानी क्या कर लेगा और पानी हमारे रिप्रोडक्टिव सिस्टम को कैसे स्ट्रॉन्ग करेगा। देखिए फ्रेंड, पानी ये एक ऐसी चीज़ है जो मेडिसिन को भी फेल कर सकती हैं। आपकी बॉडी में पानी भरपूर मात्रा में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप पानी अच्छी तरीके से नहीं पीते हैं और पानी की मात्रा आपकी बॉडी में कम है तो इसकी वजह से आपकी ओवरीज में और रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, जिसकी वजह से रिप्रोडक्टिव सिस्टम अच्छे से काम नहीं करेगा, ओवरीज अच्छे से अंडा नहीं बनाएंगी और ओवुलेशन नहीं करेगी। तो आपको ही नुकसान है, आपको इनफर्टिलिटी फेस करना पड़ेगा और कंसीव नहीं होगा। आपको भले ही ये छोटी सी चीज़ लग रही होगी कि पानी पीने से क्या हो जाएगा, लेकिन पानी भरपूर मात्रा में यानी कि चार से लेके आठ ग्लास दिन भर में पीना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी डिहाइड्रेशन का शिकार नहीं होती है, आपकी बॉडी दिन भर हाइड्रेटेड रहती है, आपकी ओवरीज में फ्रेश ब्लड सप्लाई जाता है और रिप्रोडक्टिव सिस्टम में भी फ्रेश ब्लड सप्लाई जाता है, जिसकी वजह से आपके गर्भ धारण करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तीसरी जो चीज़ है वो है रेगुलर एक्सरसाइज। अब रेगुलर एक्सरसाइज का मतलब ये नहीं है कि जिम में जाके हैवी हैवी डंबल्स उठाने हैं, आपको ऐसा कुछ नहीं करना है। एक्सरसाइज मतलब कि दिनचर्या में आपके कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ होनी चाहिए, लाइक आप आसन्स कर सकते हैं, प्राणायाम्स कर सकते हैं, डेली वॉक भी कर सकते हैं, जिससे आपकी प्रजनन क्षमता एक्टिव रहती है और कंसीव करने के चांसेस भी आपके बढ़े हुए रहते हैं। आपने देखा होगा फ्रेंड, जिन महिलाओं की दिनचर्या में कोई भी तरह की एक्टिविटी नहीं है, वो प्राणायाम, योगा आसन्स या वॉक जैसी चीज़ें नहीं करती हैं, तो ऐसी महिलाओं को P C O D, P C O S, thyroid, hormonal imbalance, weight बहुत ज़्यादा गेन हो जाना, पीरियड्स इरेगुलर जैसी प्रॉब्लम हो जाती है, जिसकी वजह से वो कंसीव नहीं कर पाती और फिर वो हमारे पास केस लेके आती है कि मुझे ये ये प्रॉब्लम है, कंसीव नहीं हो रहा। लेकिन ये सारी प्रॉब्लम आप खुद ही अडॉप्ट करते हैं, आपकी दिनचर्या में कोई एक्टिविटी ही नहीं है। बहुत सारी महिलाएं तो ऑफिस के चलते ऑफिस में बैठकर काम करने की वजह से कोई भी तरह की एक्टिविटी नहीं कर पाती, जिसकी वजह से ऐसी सारी प्रॉब्लम उनको लग जाती है। तो दिनचर्या में एक्सरसाइज, डेली योगा आसन, प्राणायाम, वॉक ऐड ज़रूर करें, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कंसीव करने के लिए भी और अपने रिप्रोडक्टिव सिस्टम को एक्टिव करने। चौथी जो चीज़ है वो है मेंटेन अ हेल्दी वेट।
आपने देखा होगा फ्रेंड, जब भी आपका वेट बढ़ता है तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपको ग्रसित कर लेती है। P C O D, thyroid, hormonal imbalance, weight बहुत ज़्यादा हो जाना, पीरियड्स इरेगुलर हो जाना, ये सारी चीज़ों की वजह से ही आपको इनफर्टिलिटी फेस करना पड़ता है। इनफर्टिलिटी की बात तो चलिए दूर है, लेकिन वेट अगर आपका ज़्यादा बढ़ जाता है तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपको घेर लेती है। स्ट्रेस आपको बहुत ज़्यादा हो जाता है, ब्लोटिंग जैसी प्रॉब्लम होती है, हेडेक होता है, हार्मोनल चेंजेस होते हैं, महिलाओं में ओवुलेशन नहीं होता, अंडे नहीं बनते, एग की क्वालिटी अच्छी नहीं होती, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है सिर्फ एक वेट बढ़ने की वजह से। इसलिए उस वेट को बढ़ने ही मत दीजिए, अपना एक वेट हेल्दी और मेंटेन करके रखिए। अगर आपका वेट ज़्यादा है, प्राणायाम योगासन करें, सुबह में वॉक करें, अजवाइन जीरा ड्रिंक ले और आधा घंटा वॉक करें, आपका वेट ऐसे ही लॉस हो जाएगा बिना कुछ किए। वेट लॉस करने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आपको जिम में जाना है, दो दो तीन तीन घंटे जिम करना है आपका वेट लॉस होगा, ऐसा नहीं है। वेट लॉस करने के लिए आप अजवाइन जीरा ड्रिंक ले लीजिए, मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक और आधा घंटा वॉक कीजिए, आपका वेट लॉस हो जाएगा। पांचवी जो चीज़ है वो है गेट इनॉन्ग स्लीप। आपको जो है रात की नींद अच्छी लेनी है, चाहे तो आप जल्दी ही सोने की कोशिश करें और सुबह में जल्दी उठने की कोशिश करें। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है तीन तीन चार चार बजे तक टिकटॉक्स यूज़ करते हैं, मोबाइल वगैरह यूज़ करते हैं, कोई भी तरह की एक्टिविटी नहीं है, लेकिन मोबाइल में अपना टाइम वेस्ट ज़रूर करना है और फिर सुबह में लेट उठते हैं, इसकी वजह से आपकी दिनचर्या भी ख़राब हो जाती है। जब आपकी लाइफस्टाइल ही अच्छी नहीं होगी तो आप कंसीव करने के लिए एक्सपेक्ट भी कैसे कर सकते हैं। इसलिए फ्रेंड मैं आपको कहना चाहती हूँ, अगर आप नींद प्रॉपर तरीके से नहीं लेते हैं और सही समय पे नहीं लेते हैं तो कंसीव करने के चांसेस यहाँ पे आधे आपके कम हो जाते हैं। रात को आप जल्दी सोने की कोशिश करिए, दस से लेके ग्यारह बजे के बीच में सो जाइए, सुबह में छः से सात के बीच में उठ जाइए, आठ घंटे की प्रॉपर नींद लीजिए। बहुत सारे लोगों को मैंने ऐसे भी देखा है काम के चलते छः या पाँच घंटे ही नींद लेते हैं और फिर काम करते रहते हैं। ऐसा भी नहीं करना है फ्रेंड, क्योंकि अगर आप प्रॉपर नींद नहीं लेंगे, आपकी नींद की जो नीड है वो पूरी नहीं होगी, तो इससे आपके गर्भाशय, आपकी ओवरीज के ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा, इससे आपके हार्मोन्स डिसबैलेंस होंगे, ओवुलेशन नहीं होगा, पीरियड्स इरेगुलर हो जाएंगे, वेट बढ़ जाएगा, थायराइड, पी सी ओ डी जैसी प्रॉब्लम हो जाएगी, फिर अगेन आप इनफर्टिलिटी में आ जाओगे और आपको कंसीव नहीं होगा। तो अगर आपने रिप्रोडक्टिव सिस्टम को स्ट्रेंथन करना है, इसको स्ट्रॉन्ग करना है, तो नींद प्रॉपर लीजिए आठ घंटे की, सही समय पे सोए और सही समय पे उठ जाए। ये दोनों भी हस्बैंड और वाइफ पे लागू होता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है कंसीव नहीं हो रहा है तो सारी चीज़ें वाइफ को ही करनी है, हस्बैंड वाइफ दोनों को भी ये सारी चीज़ें लागू होती है।
नेक्स्ट जो चीज़ है वो है avoid smoking, tobacco and alcohol. अगर आप लोग कंसीव करने के लिए ट्राई कर रहे हैं तो स्मोकिंग, टबैको एंड अल्कोहल बिल्कुल भी बंद कर दे। मैं यहाँ पे महिलाओं की भी बात कर रही हूँ और पुरुषों की भी बात कर रही हूँ। बहुत सारे पुरुष ऐसे होते हैं जो टबैको, अल्कोहल और स्मोकिंग का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से उसका इम्पैक्ट उनके स्पर्म के ऊपर पड़ता है और फिर अगेन आपको इनफर्टिलिटी फेस करना पड़ता है। आपकी वाइफ स्ट्रगल करती है कंसीव करने के लिए, हर तरह के पैतरे आजमा लेती है, लेकिन आपके ही अंदर कमी होगी तो कंसीव उसको कैसे होगा। इसलिए टबैको, स्मोकिंग एंड अल्कोहल बिल्कुल बंद कर दे। अगर महिलाएं भी यूज़ कर रही है तो बंद कर दे, पुरुष भी यूज़ कर रहे हैं तो बंद कर दीजिए। अगर आप लोग यूज़ करते हैं तो इसका धुआं अंदर जाता है, इसका अरोमा अंदर जाता है, जो आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम को ख़राब कर देता है, ट्यूब में ब्लॉकेज कर देता है, ओवरीज ख़राब कर देता है, ओवुलेशन नहीं होने देता, बहुत सारी चीज़ें होती है फ्रेंड। तो प्लीज़ ऐसी सारी चीज़ों से दूर रहे। नेक्स्ट जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, manage your stress in a healthy way. आजकल आपने देखा होगा मेट्रो सिटीज़ में बहुत ज़्यादा इनफर्टिलिटी केस आ रहे हैं। वो इसलिए क्योंकि हमारी भागम दौड़ी वाली लाइफ है, लाइफस्टाइल अच्छी नहीं है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, काम को लेके, फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से, ससुराल वालों को लेके, मायके वालों को लेके, आस पड़ोस वाले को लेके, सारे लोगों का टेंशन आप लोग लेकर बैठते हो, जिसकी वजह से आपकी लाइफ में स्ट्रेस बहुत ज़्यादा हो जाता है और कंसीव करने के चांसेस कम हो जाते हैं। बहुत सारे लोग मुझे बोलते हैं सारी रिपोर्ट नॉर्मल है फिर भी कंसीव नहीं हो रहा, और डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर बोलते हैं टेंशन मत लो, कंसीव हो जाएगा। तो आप लोग टेंशन ही तो अपना कम नहीं करते हो, अपना स्ट्रेस लेवल कम नहीं करते हो, तो सारी रिपोर्ट नॉर्मल होने के बावजूद भी, सारी चीज़ें एक्टिव होने के बावजूद भी कंसीव कैसे होगा? आप लोगों को पता नहीं होगा फ्रेंड्स, स्ट्रेस ये एक ऐसी चीज़ है जो आपकी प्रजनन क्षमता को दिन ब दिन खराब करता है और कम करता है। अब आप लोगों का क्वेश्चन ये होगा कि मैडम स्ट्रेस तो होता ही है, कितना भी कर लो स्ट्रेस होता ही है। आप लोगों की भी बात सही है, इवन हमारी भी लाइफ में स्ट्रेस होता ही है। कोई भी ऐसा इस दुनिया में नहीं है जिसकी लाइफ में स्ट्रेस नहीं है, लेकिन आप उस स्ट्रेस को मैनेज कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं मैं आपको बताती हूँ। मॉर्निंग में जब भी आप योगा, प्राणायाम, योगासन करते हैं तो आप कोई अच्छे गार्डन में जाके करें, अच्छे माहौल में करें, फ्रेश एनवायरनमेंट ले। विटामिन डी के लिए सुबह की धूप ले, पहली धूप ले, जिससे आपको विटामिन डी नेचुरल तरीके से मिलेगा। साथ ही में सुबह में मेडिटेशन करें जिससे आपका स्ट्रेस लेवल कम हो। अब बहुत सारे लोग बोलते हैं कि इवनिंग में कर सकते हैं। अरे भाई, आपकी शुरुआत ही मॉर्निंग से हो रही है तो आप मेडिटेशन इवनिंग में कैसे करोगे? मॉर्निंग में करोगे तभी ही तो दिन भर आपका अच्छा जाएगा, स्ट्रेस कम रहेगा। अगर इवनिंग में करोगे तो कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए मॉर्निंग में मेडिटेशन ज़रूर करें। बाहर जाके नहीं कर सकते तो घर में करिए, कम से कम पंद्रह से बीस मिनट मेडिटेशन कीजिए। ये आपके स्ट्रेस लेवल को नेचुरल तरीके से कम करेगा। नहीं भी कम करेगा तो कुछ हद तक तो कम करेगा, जिससे आपके कंसीव करने के चांसेस बढ़ जाएंगे।
मेट्रो सिटीज़ में टेंशन ज़्यादा होने की वजह से इनफर्टिलिटी केस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, इसलिए फ्रेंड इस चीज़ को और इस पॉइंट को बिल्कुल भी इग्नोर ना करें। स्ट्रेस लेवल को कम करें मेडिटेशन से। अब फ्रेंड मैं आपको बता देती हूँ कि हमारे रिप्रोडक्टिव सिस्टम को स्ट्रेंथन करने की हमें क्यों ज़रूरत है। देखिए फ्रेंड, अगर आप अपने रिप्रोडक्टिव सिस्टम को स्ट्रेंथन नहीं करते हैं और उसको स्ट्रॉन्ग नहीं बनाते हैं तो आपको आगे जाके P C O D, thyroid, hormonal imbalance, weight बढ़ जाना, इरेगुलर पीरियड, बहुत सारी कंडीशन आ जाती है जिसकी वजह से आपको इनफर्टिलिटी फेस करना पड़ता है और कंसीव नहीं होगा। ठीक है, ये आप चीज़, ये एक बात गांठ बांध के रख लीजिए, अगर आप अपने रिप्रोडक्टिव सिस्टम को हेल्दी नहीं रखेंगे तो ये एक रिप्रोडक्टिव सिस्टम आपको बहुत तरह की बीमारियां दे सकता है और फिर आप डॉक्टर्स के हॉस्पिटल के चक्कर लगाएंगे, मेडिसिन खा खा के थक जाएंगे, लेकिन ये जो चीज़ है वो क्योर नहीं होगी। इसलिए अपने रिप्रोडक्टिव सिस्टम को स्ट्रेंथन रखें। एटलीस्ट आप लोग ट्राई कर रहे हैं कंसीव करने के लिए, जब तक तो स्ट्रेंथन रखें, क्योंकि जब तक आप अपने रिप्रोडक्टिव सिस्टम के ऊपर ध्यान नहीं देंगे तो कंसीव आपको कैसे होगा। आप खुद ही सोचिए, जब आप इतने सालों से ट्राई कर रहे हैं कंसीव करने के लिए, आपको नहीं हो रहा है, तो कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम होगी। ऐसा तो नहीं है कि कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है फिर भी कंसीव नहीं हो रहा है। तो अपने रिप्रोडक्टिव सिस्टम के ऊपर प्लीज़ एक बार इसके ऊपर ध्यान ज़रूर दें और ये सारे टिप्स को प्लीज़ दिल से फॉलो करें। मुझे पता है आप लोगों को मेरी बातें बहुत ज़्यादा तीखी लग रही होगी, लेकिन ये सारी बातें सच है फ्रेंड। अगर आपको मेरी कोई भी बात बुरी लगती है तो मुझे माफ़ करना, लेकिन मैं आप लोगों की मदद करने के लिए ही ये वीडियोस बनाती हूँ ताकि आप लोगों को एक प्रॉपर गाइडेंस मिल सके कंसीव करने के लिए। ऐसा बिल्कुल मत सोचो रिपोर्ट सारी नॉर्मल है फिर भी कंसीव नहीं हो रहा, अल्लाह पाक के ऊपर छोड़ दो। अरे भाई, आपको भी कोशिश करना पड़ेगा, देने वाली ज़ात तो ऊपर वाले की है, लेकिन आप कब कोशिश करोगे? आप खुद कोशिश नहीं करोगे तो कैसे कंसीव होगा? आप खुद ही हार मान जाओगे कि मुझे तो हो ही नहीं रहा, तो कैसे आपको कंसीव होगा? बहुत सारे लोगों को तो मैंने देखा है कि टिप फॉलो नहीं करनी लेकिन रिप्लाई चाहिए। अरे भाई, जब हर एक टॉपिक के ऊपर वीडियो बन चुका है, हर एक कंडीशन के ऊपर वीडियो बन चुका है, तो रिप्लाई किस चीज़ का चाहिए? वीडियोस देखो, सक्सेस स्टोरी देखो, टिप्स फॉलो करो। टिप्स नहीं फॉलो करनी, रिप्लाई चाहिए, आपसे बात करना है। अरे भाई, आप टिप फॉलो करो, आपको कंसीव होगा, रिप्लाई मिलने से कंसीव बिल्कुल नहीं होगा। ये बातें भी आपको तीखी ज़रूर लग रही होगी, माफ़ करना मुझे, लेकिन ये बातें सच है फ्रेंड। आपको टिप फॉलो करने से कंसीव होगा, रिप्लाई मिलने से कंसीव नहीं होने वाला है। इसलिए टिप्स के ऊपर ध्यान दें। I hope मैंने यहाँ पे आपको जितने भी पॉइंट बताए हैं वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे। अब आप भी अपने रिप्रोडक्टिव सिस्टम और ओवरीज को स्ट्रेंथन करने के लिए ये सारे टिप्स को ज़रूर फॉलो करेंगे और अगर मिस्टेक्स अब तक कर रहे थे तो उसको सुधारेंगे। वीडियो अगर आपको दिल से पसंद आता है तो like, comment, share and subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर महिला तक ये वीडियो पहुंच पाए। अपने ओवुलेशन को ट्रैक करने के लिए हीना हेल्थ एंड्रॉइड एप्लीकेशन ज़रूर डाउनलोड करें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।